How to fix Wynk Music Logout Not Working Problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, यदि आपका जो Wynk Music है उसका लॉगआउट जो है काम नहीं कर रहा है और आप लॉगआउट नहीं कर पा रहे हैं, तो दोस्तों कैसे आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसके रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन करके बताऊंगा। और दोस्तों आपका जो Wynk Music है वो लॉगआउट हो जाएगा, ठीक है। तो यदि आपका जो Wynk Music है वो दोस्तों लॉगआउट नहीं हो पा रहा है या फिर लॉगआउट पे प्रॉब्लम है, तो सिंपली आज का जो ये वीडियो है दोस्तों वो आपके लिए आप पूरा जरूर देखिएगा, ठीक है। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, यदि आपने हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ bell icon को भी क्लिक कीजिए। और दोस्तों यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पर वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों यदि आपका जो Wynk Music है, ठीक है, उसका लॉगआउट काम करना बंद कर देता है, तो आपको क्या करना है, तो आप दोस्तों जाइए अपने प्ले स्टोर पर, ठीक है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद दोस्तों आप Wynk Music को सर्च कीजिए। सर्च करने के बाद उस एप्लीकेशन को जो है अपडेट कीजिए। अपडेट करने के बाद आप अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए। उसके बाद दोस्तों आप चेक कीजिए कि आपका इंटरनेट कनेक्शन है या नहीं है, ठीक है। तो आपका जो इंटरनेट कनेक्शन है वो स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। उसके बाद Wynk Music पर जाइए और जाने के बाद दोस्तों आप लॉग आउट करके देखिए, ठीक है। आपका लॉग आउट इसी सॉल्यूशन के मदद से फिक्स हो जाएगा और दोस्तों आपका जो लॉग आउट है वो भी हो जाएगा, ठीक है, Wynk Music पर। और दोस्तों यदि इससे आपका जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाता है तो अच्छी बात है। यदि इससे आपका जो प्रॉब्लम फिक्स नहीं होते, ठीक है, तो आपको क्या करना है, आपको जाना है सेटिंग पर। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों आप स्क्रॉल डाउन करके यहाँ नीचे पर ऐप्स पर जाना है, उसके बाद मैनेज ऐप पर, ठीक है। मैनेज ऐप, इंस्टॉल ऐप या फिर ऐप मैनेजमेंट करके आपको ऑप्शंस मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है Wynk Music पर आ जाना है। तो Wynk Music पर आने के बाद आपको जो है क्लियर डेटा कर देना है, ठीक है। तो क्लियर डेटा करते ही दोस्तों आपका जो Wynk Music है वो लॉग आउट हो जाएगा, साथ ही साथ आपका प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों आ, क्लियर डेटा करने के बाद आप हमेशा ऐप परमिशन पर जाके परमिशंस को अलाउ कीजिए। उसके बाद दोस्तों रिस्ट्रिक्ट डेटा यूजेस पर जाके आप आ, ये सभी बटन्स को ऑफ करके दोबारा से ऑन करके ओके कर दीजिएगा, ठीक है। तो ये करने के बाद दोस्तों आपको मोबाइल जो है रिस्टार्ट करना होगा। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आप लॉगिन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। यदि आप दूसरा अकाउंट ओपन करना चाहते हैं वही सेम एप्लीकेशन के मदद से तो आप वो भी कर सकते हैं, ठीक है। और आपका जो लॉगआउट का प्रॉब्लम है वो भी फिक्स हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आपको जो है वीडियो पसंद आएगा। Thanks for watching.